तो आपका फोर्थ पॉइंट है जिसमें कह रहा है कि दोनों गैमेटोफाइट्स स्पोरोफाइट्स पर निर्भर नहीं करते, यानी कि इसके जो आपके गैमेटोफाइट होते हैं उनका स्पोरोफाइट से किसी तरह का कोई संबंध नहीं होता है, यानी कि ये स्पोरोफाइट पर डिपेंड नहीं रहते हैं, ठीक है। कौन? आपके गैमेटोफाइट की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन आप, सॉरी फिफ्थ पॉइंट पूछ रहा है, ये कह रहा है कि जाइगोट में सस्पेंसर क्या होता है, सस्पेंसर का निर्माण होता है, ठीक है। जाइगोट में आपका सस्पेंसर का निर्माण होता है जो विकसित हो रहे एम्ब्रियो, किसको? विकसित हो रहे एम्ब्रियो या भ्रूण को फीमेल गैमेटोफाइट के संग्रह ऊतक में धसाता है। किसमें धसाता है? जो आपका एम्ब्रियो क्या हो रहा है, विकसित हो रहा है, इसको किसमें धसा देता है? आपका फीमेल गैमेटोफाइट के संग्रह ऊतक में क्या कर देता है, इसको धसाता है, ठीक है। ऐसा जिम्नोस्पर्म में देखा जाता है। ये प्रक्रिया आपको किसमें मिलती है देखने को? जिम्नोस्पर्म में देखने को मिलती है, ठीक है। कह रहा है हेट्रोस्पोरी का पाया जाना तथा मेगास्पोर का मेगास्पोरेंजियम में रोका जाना और अंकुरण, ठीक है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि ये आपका जो हेट्रोस्पोरी है इसका पाया जाना और मेगास्पोर का मेगा स्पोरियन स्पोरेंजियम में रोका जाना, यानी कि मेगा स्पोर्स को मेगा स्पोरेंजियम में रोका जाना और उनका क्या करना, अंकुरण करना, एंजियोस्पर्म तथा जिम्नोस्पर्म में सीड हैबिट को स्पष्ट करता है। किसको स्पष्ट करता है? सीड हैबिट को स्पर्श करता है, ठीक है। एंजियोस्पर्म और आपके जिम्नोस्पर्म, ठीक है। कह रहा है सिलेजनेला सीड हैबिट के बहुत करीब है, यानी कि जो आपका सिलेजनेला है, ठीक है, टेरिडोफाइट का जो सिलेजनेला सिलेजनेला है उसमें भी आपका सीड हैबिट की कंडीशन लगभग लगभग पाई जाती है, पूरी तरह से नहीं पाई जाती, मतलब ये उसके बहुत ज़्यादा करीब है। यदि इनमें ट्रू सीड का फॉर्मेशन नहीं होता है, क्योंकि लेकिन इनमें जो आपका ट्रू सीड है, सत्य बीज का इनमें फॉर्मेशन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है, क्या कारण है भैया? चलिए, कह रहा है कि आपका जो मेगा स्पोरेंजियम में आवरण नहीं पाया जाता है, जो आपका मेगा स्पोरेंजियम होता है जिनमें आपके स्पोर्स भरे रहते हैं, उनमें आपका आवरण जो है नहीं पाया जाता है, ठीक है, इसमें आपके स्पोर्स होते हैं। दूसरा कह रहा है मेगा स्पोरेंजियम में मेगा स्पोर को स्थायी रूप में रोका जाना प्रमाणित नहीं है। मेगा स्पोरेंजियम में जो आपके मेगा स्पोर होते हैं, ठीक है, यानी कि बड़े स्पोर्स होते हैं, उनको स्थायी रूप से रोका जाना प्रमाणित नहीं है, उनको स्थायी रूप से नहीं रोका जा सकता है।
थर्ड कह रहा है एम्ब्रियो के विकास के बाद विश्राम अवस्था नहीं होती है। इसमें एम्ब्रियो बन जाता है लेकिन उसके बाद जो है ये आपकी विश्राम अवस्था नहीं होती, ये क्रिया आपकी आगे चलती रहती है, ठीक है। तो इसमें विश्राम अवस्था आपकी नहीं होती। अब हम देखते हैं इसके स्ट्रक्चर में क्या क्या आपको दिखाया गया है सिलेजिनेला, ठीक है। सिलेजिनेला के स्ट्रक्चर की हम यहाँ पर बात करेंगे तो ये है आपका जो है सिलेजिनेला, ठीक है। क्या है आपका सिलेजिनेला का स्ट्रक्चर, ठीक। कुछ इस तरह की जो है इसमें संरचना जो है ऐसे पाई जाती है। अब इसमें आपको देखना क्या है कि मेगा स्पोर क्या है, मेगा स्पोरेंजियम क्या है, ठीक है। तो इसमें जो मान लो आपके कुछ इस तरह की जो संरचना है ऐसी वाली, यहाँ पर एक छोटी सी संरचना कुछ इस तरह की पाई जाती है, ठीक है। इसी संरचना को, ये संरचना, इसी संरचना को क्या कहा है, मेगा स्पोरेंजियम। क्या कहते हैं इस संरचना को? यहाँ पर एक छोटी सी संरचना होती है, इसे कहते हैं मेगा स्पोरेंजियम कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका पूरा लीफ टाइप है, ठीक है, कैसा है ये आपका जो लीफ टाइप स्ट्रक्चर है ऐसे वाला, इस वाले को हम क्या कहते हैं, मेगा स्पोरोफिल। क्या कहते हैं भाई, मेगा स्पोरोफिल, यानी कि मेगा स्पोरोफिल से ही आपका मेगा स्पोरेंजियम लगा रहता है। इसके बाद इसके अंदर, ठीक है, एक दूसरी संरचना होती है जिसे हम कहते हैं माइक्रोस्पोरेंजियम। क्या कहते हैं, माइक्रोस्पोरेंजियम, यानी कि जो आपके छोटे स्पोर्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं, माइक्रोस्पोरेंजियम। और इसको हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। क्या कहते हैं, माइक्रोस्पोरोफिल, यानी कि माइक्रोस्पोरेंजियम और माइक्रोस्पोरेंजियम दोनों ही ये आपके एक ही एक ही पौधे में पाए जाते हैं, ठीक है। और मेगास्पोरोफिल और माइक्रोस्पोरोफिल दोनों आपके एक ही पौधे में पाए जाते हैं, देखने को मिलते हैं। अब ये जो आपका एक दिखाई दे रहा है, एक लीफ टाइप ये वाली संरचना आपकी कुछ इस तरह से, इसको हमने काट के आपके इस तरह से सामने रख लिया है, ठीक है। काट के बिल्कुल अपने सामने की तरफ इसको ऐसे रख लिया है, तो ये आपकी कुछ इस तरह से संरचना आपको मिलेगी देखने को, ठीक है, ऐसी ये संरचना। और ये जो आपका भाग है इस तरह का, इसी भाग को हम क्या कह रहे थे, मेगा स्पोरेंजियम। ये भाग आपका क्या कहला रहा था यहाँ वाला, मेगा स्पोरेंजियम, ठीक है, मेगा स्पोरेंजियम, ये हो जाएगा आपका मेगा स्पोरेंजियम। और ये जो पत्ती के अंदर वाला भाग है ये आपका क्या कहलाएगा, मेगा स्पोरोफिल, ठीक है। तो मेगा स्पोरेंजियम और मेगा स्पोरोफिल दोनों आपके एक ही पत्ती में आपके लगे हुए हैं। अब हम बात करते हैं कि माइक्रोस्पोरेंजियम, और दूसरा हमने ऊपर वाली ये काट ले ली है, वो काट आपके कुछ इस तरह से दिखाई देगी, ठीक है, इस तरह से।
ये तो इसमें जो आपकी ये काट है, इसमें आपके बहुत छोटे छोटे स्पोर्स भरे हैं, ठीक है। क्या है, छोटे छोटे स्पोर्स भरे हैं, तो इन्हीं स्पोर्स को क्या कह दिया जाता है, माइक्रो स्पोरेंजियम। क्या कह दिया जाता है, माइक्रो स्पोरेंजियम के नाम से जानते हैं। बाकी इसका जो बचा हुआ भाग है इसे क्या कहते हैं, माइक्रो स्पोरोफिल, ठीक है। तो ये हो गया आपका माइक्रो स्पोरेंजियम और उसके भाग को क्या कहते हैं, माइक्रो स्पोरेंजियम। इसी तरह से अब यहाँ पर आपका एल एस, ठीक है, स्लेजनेला स्ट्रोबिलस, ठीक है, एल एस यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रक्चर है, उसको हमने ऐसे करके काट दिया। जो आपका पौधा अभी हमने ऊपर देखा था उसको बिल्कुल बीच से ऐसे तरह इस तरह से काट दिया है, ठीक है। तो उसमें आपको जो संरचना दिखाई देगी वो बिल्कुल सेम ही दिखाई देगी। ये क्या था आपका पत्ती वाला भाग था, ठीक है, क्या था आपका पत्ती वाला भाग था, कुछ इस तरह से। और इसी में आपके क्या थे, मेगा स्पोर, मेगा स्पोर और मेगा स्पोर, माइक्रो स्पोर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ऊपर वाले, सबसे ऊपर वाले की इसकी बात करें तो ये आपका क्या हो जाएगा, मेगा स्पोरेंजियम। क्या हो जाएगा, मेगा स्पोरेंजियम। और इधर आपका ये भाग क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा माइक्रो स्पोरेंजियम। क्या हो जाएगा, माइक्रो स्पोरेंजियम। मतलब स्पोर होंगे लेकिन कैसे होंगे आपके, छोटे, ठीक है, स्पोर छोटे माइक्रो स्पोरेंजियम, स्पोर्स आपके थोड़े बड़े मे, मेगा स्पोरेंजियम, ठीक है। और ये जो बाहर वाला पत्ती समान ये जो भाग होता है, ये जो भाग आपको दिखाई दे रहा है, तो इसको कहते हैं माइक्रोस्पोरोफिल। जिसमें माइक्रोस्पोरेंजियम होगा उसके भाग को कहते हैं माइक्रोस्पोरोफिल, और जिसमें आपका मेगा स्पोरेंजियम होता है उसके बाहरी भाग को कहते हैं मेगा स्पोरोफिल कहते हैं, ठीक है। और ये जो आपका है ये क्या है आपका मेगा स्पोर, यानी कि कुछ इस तरह की संरचना, ये संरचना आपकी क्या है, ये है आपकी मेगा स्पोर, ठीक है, यानी कि एक स्पोर है लेकिन थोड़ा आपका बड़ा है, ठीक है, यानी कि हम क्या पढ़ रहे हैं, हाइड्रोस्पोर ही पढ़ रहे हैं, ठीक है, यानी कि विषम बीजाणुकता। तो स्पोर कैसा है इसमें, बड़ा है, और इधर स्पोर आपके कैसे हैं, छोटे छोटे हैं, ठीक है, तो इनको कहेंगे हम माइक्रो स्पोर। और इसको कहते हैं, ये जो नीचे आपका कुछ इस तरह का भाग है, इसको कहते हैं लिगुलस। क्या कहते हैं, लिगुल, लिग्यूल भाग कहते हैं, ठीक है। तो इस पौधे में आपका क्या पाया जाता है, एक तरफ होगा आपका मेगा स्पोरेंजियम जिसमें आपके बड़े बड़े स्पोर पाए जाएंगे, दूसरी तरफ क्या होगा आपका माइक्रो स्पोरेंजियम जिसमें आपके छोटे स्पोर्स पाए जाते हैं, ठीक है। और छोटे स्पोर जिसमें पाए जाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, माइक्रो स्पोर, माइक्रो स्पोरोफिल। जिसमें बड़े स्पोर पाए जाते हैं उसे हम कहते हैं माइक्रो स्पोरोफिल, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं हम माइक्रोस्पोर, यानी कि छोटे छोटे स्पोर जिसमें पाए जाते हैं, उन्हीं छोटे छोटे स्पोर्स को हम क्या कहते हैं, माइक्रोस्पोर्स, ठीक है। दूसरी तरफ आपके कुछ बड़े स्पोर पाए जाते हैं तो उन स्पोर्स को हम कहते हैं माइक्रो मेगा स्पोर। तो ये हो गया आपका माइक्रो और मेगा स्पोर। और इस वाले भाग को जिसमें आपके स्पोर्स पाए जाते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह की संरचना होती है आपकी ये ऐसी वाली, इसी में आपके क्या है, स्पोर्स जो है आपके पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसी संरचना को हम क्या कहते हैं, कुछ इस तरह की संरचना है आपकी ये, जिसमें आपके कुछ इस तरह के स्पोर्स जो है इस तरह की संरचनाएं जो है कुछ आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, इस वाले भाग, ये वाला भाग क्या कहलाता है, लिग्यूल। तो ये तो था आपका विषम बीजाणुकता, ठीक है, क्या था, विषम बीजाणुकता या हेट्रोस्पोरी, तथा आपका और क्या था, किस नाम से जानते थे इसको, सीड हैबिट, ठीक है, क्या, सीड हैबिट या बीज स्वभाव। इन सभी पर हमें क्या करना था, एक टिप्पणी लिखनी थी या इनके बारे में हमें थोड़ा सा लिखना था। तो ये इस तरह से ये आपका क्वेश्चन होता है पूरा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बन रही है हमारे साथ। Thanks for watching, share the video.